Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. जिन इलाकों में बहुत तेज़ गर्मियाँ पड़ती हैं समर्स में, उन इलाकों में विंटर्स में तो succulents काफ़ी अच्छे ग्रो करते हैं, लेकिन समर्स में कुछ succulents गर्म इलाकों में जो है प्रॉब्लम करना स्टार्ट कर देते हैं। कुछ तो ऐसे ही होते हैं जो विंटर्स के लिए ही बने होते हैं गर्म इलाकों में, लेकिन फिर भी कुछ succulents हार्डी होते हैं जिन्हें हम आ, समर्स में भी कुछ बातें ध्यान में रख के बचा सकते हैं। वैसे आजकल हर कोई एक्सपर्ट हो गया है, आ, जो भी गार्डनर्स हैं या बिगनर्स हैं या यूट्यूबर हैं या नहीं हैं, नॉर्मल गार्डनर्स हैं, हर कोई यूट्यूब पे सर्च करता है, प्लांट ख़रीदता है, वैसे उसकी केयर करता है। तो इस वीडियो में मैं कुछ आपसे succulents की समर केयर के बारे में बात करूंगा। चार से पांच चीज़ें बताऊंगा आपको। सबसे पहले हर प्लांट के बारे में अगर हम बात करते हैं तो सॉइल की होती है। सॉइल आपने इसकी ग्रिटी बनानी है, सबको पता है succulents कैक्टस को सैंडी सॉइल पसंद है। कोयला मिला लें, सैंड मिला लें सॉइल में अपनी, और बजरी के टुकड़े मिला लें। बाकी कुछ आ, सिंडर वगैरह वर्मीकुलाई डालते हैं तो मेरे ख्याल से वो ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं होती है। नॉर्मल सैंडी सॉइल में लगाएं, वाटरिंग का ध्यान रखें तो सकुलेंट आराम से आपके चलते रहेंगे। और दूसरा है इनकी लोकेशन के बारे में। विंटर्स में हमने इन्हें फुल सनलाइट में रखा या आधे दिन की धूप में रखा, इनकी अच्छी ग्रोथ के लिए, अच्छे कलर के लिए, है ना। लेकिन समर्स में हमें ऐसा नहीं करना है। समर्स में हमने इन्हें कंप्लीट शेड प्रोवाइड करनी है। एक जगह इनके लिए ऐसी चूज़ करनी है जहां इन्हें बेशक मॉर्निंग या इवनिंग की ठंडी ठंडी धूप मिल जाए, लेकिन दिन वाली हार्श धूप इनके ऊपर ना पड़े। ठीक है, लैगी होंगे प्लांट आपके, कलर ग्रीन हो जाएगा सकुलेंट का, लंबे लंबे हो जाएंगे, लीव्स में गैप बढ़ जाएगा, लेकिन वो हम विंटर्स में ठीक कर लेंगे धूप में रख के। लेकिन हमें अगर अपने सकुलेंट को बचाना है गर्मियों में तो शेड इन्हें कंपलसरी प्रोवाइड करनी ही पड़ेगी। और दूसरी बात लोकेशन से ही जुड़ी है कि एक बार अगर आपने इनके लिए शेडी प्लेस चूज़ कर लिया ना, तो बार बार आपने उस प्लेस से इन्हें हटाना नहीं है। सकुलेंट एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लेते हैं, सेट होने में थोड़ा टाइम लेते हैं। अगर हम बार बार इनकी समर्स में भी प्लेसिंग जो है चेंज करते रहेंगे ना, लोकेशन इनकी चेंज करते रहेंगे, तो थोड़े ये डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो इस बात का भी आपको जो है ध्यान रखना है। और तीसरी जो बात है वो है वाटरिंग की। वाटरिंग की काफ़ी इम्पोर्टेंस है succulents में। बहुत मेजर जो है रोल है पानी का succulents के मरने में। पानी, कुछ मैंने सुना है कि पानी कहते हैं बहुत कम देना है, ऐसी बात नहीं है। पानी इन्हें चाहिए प्लांट्स को, succulents को भी चाहिए। कैसे पानी देना है? आ, एक बार मिट्टी अगर ड्राई हो गई आपकी, अच्छी आपको दिख रही है ड्राई है, एक डेढ़ इंच मिट्टी आपकी ड्राई है, तो अच्छे से पानी भर के एकदम पानी दे दो, पॉट के नीचे से पानी निकल आए, ठीक है। और दूसरा क्या है, आ, हम क्या करते हैं, सकुलेंट को कम पानी चाहिए तो क्या करते हैं, डेली थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहते हैं, थोड़ा सा ड्राई दिखा पानी डाल दिया। ऐसा नहीं करना है, रूट्स तक पानी नहीं जाता है, ऊपर ही ऊपर पानी रहता है। हम सोचते हैं कि कम पानी दिया है फिर भी सकुलेंट मर गया है। अच्छा सा एक बार पॉट को पानी से भर दो ताकि नीचे से पानी निकल आए, फिर आपको जो है तीन चार या हफ्ते बाद ही पानी देना पड़ता है, डिपेंडिंग आपके पॉट के साइज़ पे होता है। तो और दूसरी बात है शावरिंग। शावरिंग भी हम कई बार कर देते हैं, अच्छी बात है कर रहे हो, वैसे अवॉइड करें शावरिंग succulents के ऊपर। अगर कर भी रहे हैं ना तो स्पेशली जो एचिवेरिया टाइप होते हैं, जो रोज़े टाइप होते हैं, एक फूल की शेप के होते हैं, जब हम हम उनमें शावरिंग करते हैं, स्प्रे करते हैं, तो उनके जो रोज़ेट होती है ना बीच में जहाँ से पत्ते निकलते हैं, वहाँ पे पानी जमा हो जाता है, खड़ा हो जाता है। और अगर हम नाइट में स्पेशली succulents में स्प्रे करते हैं, पूरी रात वो जो है पानी इनमें बना रहता है। और कई बार सुबह जो है धीरे धीरे इनके जहाँ से पत्ते निकलते हैं ना, ये वाला जैसे सकुलेंट देख रही हो, इसके बीच में अगर पानी रह जाएगा तो इनमें ना सड़न सी होने लग जाती है, क्योंकि गर्म मौसम होता है, ठीक है ना। और अगर पॉसिबल हो सके तो मॉर्निंग के टाइम ही पानी दें। और अगर शावरिंग कर भी देते हैं तो जो इनके पत्तों के ऊपर पानी रहता है उन्हें आप हटा दो ऐसे इनको हिला के, या फूंक मारकर भी आप जो है पानी को हटा सकते हो ताकि प्लांट में कोई सड़न ना हो, ठीक है। और चौथी जो बात है वो आती है इसके फर्टिलाइज़र पे। फर्टिलाइज़र की succulents को वैसे भी जो है बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है, लेकिन समर्स में आपको इनमें कुछ भी नहीं डालना है। हमारा जो मेन टारगेट है समर्स में वो सकुलेंट को बचाना है, ना कि हेल्दी इन्हें ग्रो करना, ठीक है। कुछ succulents होते हैं जो सर्दियों में, विंटर्स में, समर्स में, गर्मियों में अच्छे चलते हैं, लेकिन फिर भी हमें इनमें समर्स में कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देना है। टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, कोई भी एक्स्ट्रा खाद दे देंगे, डीएपी गोबर की खाद गर्म होती है तो इनमें जो है रूट रॉट हो सकता है, बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये बेचारे वैसे ही समर्स में जो है खुद को बचाने के लिए जो है आ, करते रहते हैं मेहनत। तो अगर हम फर्टिलाइज़र दे देंगे तो इन पे जो है ग्रोथ पे भी इफ़ेक्ट पड़ेगा और प्लांट भी आप अपना ख़राब कर सकते हो। तो फर्टिलाइज़र बंद कर दो, जो विंटर्स में आपने जो भी डाला है लिक्विड या हार्ड फॉर्म में, वही इनफ है पूरे साल के लिए इनके लिए। और पांचवी जो बात है वो है पॉट साइज़। कई बार हम सकुलेंट लाते हैं नर्सरी से, आ, बड़े से पॉट में उसे शिफ्ट कर देते हैं, तो सकुलेंट की रूट्स जो होती हैं वैसे भी शैलो होती हैं, ऊपर ऊपर रूट्स रहती हैं, हम पानी डालते जाते हैं, पानी नीचे स्टोर होता रहता है। सकुलेंट ने तो जितना पानी लेना है उतना ले लिया, बाकी जो एक्स्ट्रा है लीफ में चला जाएगा, एक्स्ट्रा स्टोर हो जाएगा, तो वो प्लांट आपका गल सड़ जाएगा, ठीक है। तो हमेशा सकुलेंट को उसकी ग्रोथ के अकॉर्डिंग देखते हुए ही उसे एक पॉट दें। और अभी भी अगर आपका कोई सकुलेंट छोटा है, उसे आपने बहुत बड़ा पॉट दिया हुआ है, तो उसे आप छोटे पॉट में शिफ्ट कर सकते हो, ताकि तेज़ गर्मियों में जब आप पानी दें तो सकुलेंट आपका ओवर वाटरिंग से ना मरे। और सिक्स्थ जो टिप है वो है बरसात का पानी। मानसून में succulents, गर्मियों में अगर आप बचा लेते हैं तो मानसून में succulents ख़राब होने लग जाते हैं, गल जाते हैं, क्योंकि वैसे एयर में इतना ज़्यादा जो है मॉइस्चर आ जाता है, ये आसपास से अपना मॉइस्चर ले आ, ले लेते हैं, नमी होती है एटमॉस्फेयर में, तो थोड़ा सा उस टाइम पे आपको जो है ह्यूमिडिटी का कंट्रोल करना होगा इनके ऊपर, पानी थोड़ा कम देना होगा, आ, मतलब कि लिमिटेड कर दो पानी। जैसे समर्स में आप तीन चार दिन बाद दे रहे हो तो मानसून में हफ्ते बाद दो, क्योंकि ये जो है पानी अपने आसपास से, एटमॉस्फेयर से, एयर से भी ले लेते हैं। इनका नेचर ही ऐसे होता है। जैसे पहाड़ों में होते हैं बिना पानी के, तो वहाँ भी ये आसपास की जो नमी होती है पत्थरों की, पहाड़ों की, उसमें से मॉइस्चर लेके ही ज़िंदा रहते हैं। तो मानसून में पानी का थोड़ा सा ध्यान रखना है और बारिश से इन्हें बचाना है, ठीक है। एक दो तीन बारिश में रख लो, पत्ते क्लीन हो जाएंगे। बारिश के पानी में भी अच्छा फर्टिलाइज़र होता है, उसका ध्यान रखें। लेकिन लगातार बारिश में भीग रहे हैं तो वो आपके सकुलेंट के लिए ठीक नहीं है। तो ज़्यादा तो मेरे पास टिप्स नहीं हैं कि फंगीसाइड वगैरह या कुछ पानी में घोल के कुछ देना है इन्हें, फंगीसाइड स्प्रे करना है, वो सब मैं नहीं करता हूँ। इस स्टैंड पे जितने भी आप सकुलेंट देख रहे हो लगभग तीन साल दो साल पुराने हैं, तो चल जाते हैं बस।
मेन जो पॉइंट है वो है पानी और लोकेशन। गर्मियों में बाकी सारी चीज़ें भी चल जाएंगी, लेकिन पानी और लोकेशन का अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो आपके सकुलेंट को मरने से कोई नहीं बचा सकता। इवन आपने जो है Hardy succulents भी लगाए हुए हैं ना, फिर भी थोड़ी बहुत लोकेशन की और पानी की केयर आपको करनी होगी अगर आप अपने सकुलेंट सालों साल बचाना चाहते हो। और प्रोपोगेशन भी नहीं करना है समर्स में। कोई ब्रांच टूट जाती है, पत्ता गिर जाता है तो वो अलग बात है, लेकिन प्रोपोगेशन, मल्टीप्लिकेशन तेज़ गर्मियों में बंद कर दें। आ, कई बार जो है मदर प्लांट भी ख़राब हो जाता है और जो कटिंग लेते हैं वो भी नहीं लगती है। तो ये सारी बातें हैं जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं succulents को बचाने के लिए। मैं इन्हीं बातों को फॉलो करता हूँ, हर बार जब भी वीडियो शेयर करता हूँ तो यही बातें आपके साथ भी शेयर कर देता हूँ। बाकी आपके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड करता है आपका क्या एक्सपीरियंस है succulents के साथ। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।